तो नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करते हैं मोबाइल चार्जिंग पॉइंट के बारे में। तो हम लोग जिस मोबाइल चार्जिंग पॉइंट की बात कर रहे हैं वो पैनल जो आर का जो पैनल नंबर होता है, हम लोग ये बात कर रहे हैं स्पेस एक सौ चौरासी के बारे में, वन एट फोर के बारे में, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मोबाइल चार्जिंग पॉइंट का कैसे कैसे काम करता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले देखेंगे जो मोबाइल चार्जिंग पॉइंट जिधर हमारा हीटर का जहाँ एमसीबी रहता है वहीं पे देखेंगे तो एक एमसीबी रहता है दस एम्पियर का, ठीक है। अगर वैसे देखेंगे तो किसी में नाइन्टी टू भी लिखा है। अगर हम ड्राइंग के अनुसार आपको दिखाएं तो देखिए यहाँ पे ये लिख रहा है, ये देखिए एफ एक सौ छः, एफ एक सौ छः कौन सा एमसीबी है तो देखेंगे आपके उसके बगल में लिखा रहता है जहाँ हमारा ब्लोअर हीटर की एमसीबी रहती है। देखेंगे जब ब्लोअर जहाँ ये हीटर की एमसीबी है ये, इसके बगल में देखिए एफ नाइन्टी टू पाँच के वी है ट्रांसफार्मर का जो एमसीबी है यह है, देखिए ये दस एम्पियर का एमसीबी है, ये लगा रहता है, ठीक है। यहाँ से चार सौ पंद्रह वोल्ट थ्री फेस निकलता है, ठीक। जब वो निकलता है, अब आगे देखते हैं तो आप देखिए उसमें नाइन्टी टू लिखा हुआ था, जो अभी फोटो आपको दिखा उसमें नाइन्टी टू लिखा था, यहाँ पे एफ एक सौ छः लिखा हुआ, ठीक है। किसी किसी नंबरिंग का अंतर हो सकता है, तो आप ये ध्यान रखिए। तो ये जो थ्री फेस वाला एम सी बी है दस एम्पियर वाला, ये इतना मोबाइल चार्जिंग पॉइंट का प्राइमरी मतलब एम सी बी है, ठीक है। यहाँ से जो सप्लाई निकलेगी चार सौ पंद्रह वोल्ट, देखिए यहाँ से निकल ली चार सौ पंद्रह वोल्ट, तो रेड वाई और बी, रेड वाई और ब्लू के इधर देखिए रेड है, वाई है, इधर ब्लू है, रेड येलो ब्लू के माध्यम से, और वागो नंबर तीन सौ छब्बीस, three two six three two ए एक सॉरी, तो देखिए वागो number three two eight three two nine three three zero, तीन तो तीन तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ उनतीस, तीन सौ तीस के माध्यम से ट्रांसफार्मर में ये सप्लाई इन हो जाती है। ये वागो आपको कहाँ मिलेंगे? ये आपके वागो राइट साइड के तरफ ऊपर की तरफ मिलते हैं, वो भी आपको हम दिखा देते हैं। ये देखिए जो इधर वागो होते हैं राइट साइड में, जहाँ पे हमारा सेंसर का तार होता है ह्यूमिडिटी वाला, उसके ऊपर लगे हैं, तो इस तरफ से ये वागो। तो ट्रांसफार्मर एमसीबी से निकलने के बाद दस एम्पियर के एमसीबी से निकलने के बाद सप्लाई वागो नंबर तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ उनतीस, तीन सौ तीस के माध्यम से ट्रांसफार्मर में पाँच के बी के ट्रांसफार्मर में इन कर जाती है, ठीक। जब ट्रांसफार्मर में इन करती है तो इसकी सप्लाई रहती है थ्री फेस चार सौ पंद्रह वोल्ट, तीनों फेसों में चार सौ पंद्रह वोल्ट। जैसा कि आप इसके ड्राइंग के इसमें जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा रेड येलो ब्लू के माध्यम से थ्री फेस जा रही है, ठीक। लेकिन जो आउटपुट निकल रहा है वो चार फेस निकल रहा है, रेड येलो ब्लू और ये न्यूट्रल भी, ब्लैक भी है, ठीक है। तो इनपुट है चार सौ पंद्रह वोल्ट और जो आउटपुट है वो फेस टू फेस, अगर फेस टू फेस नापेंगे तो एक सौ नब्बे वोल्ट है, और फेस टू न्यूट्रल अगर नापेंगे तो एक सौ दस वोल्ट एसी है, ठीक है। इसमें डीसी का ही नहीं एसी है। अब जब वहाँ तो जैसा कि आपको फोटो दिखाया, तो देखिए इसमें ये इस वागो से सप्लाई ट्रांसफार्मर में इन कर जाती है। ट्रांसफार्मर में तीन तार जाएगा, लेकिन ट्रांसफार्मर में जब वापस तार निकलेगा तो रेड येलो ब्लू के अलावा एक न्यूट्रल भी ट्रांसफार्मर से होकर ही निकलेगा, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर में इन करेगा 415 वोल्ट, लेकिन वहां से निकलेगा 190 वोल्ट, ठीक है। फेस टू फेस 190 वोल्ट रहेगा और फेस टू न्यूट्रल 110 वोल्ट रहेगा। जैसे में ये देखिए इधर न्यूट्रल है, इस साइड में न्यूट्रल है, देखिए ये इधर न्यूट्रल है, तो अगर फेस टू न्यूट्रल लेंगे तो 110 वोल्ट आएगा और फेस टू फेस अगर वोल्टेज नापेंगे तो आपको 190 वोल्ट आएगा। तो ट्रांसफार्मर में सप्लाई 415 से इन की, ट्रांसफार्मर ने क्या किया, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है तो उसने क्या किया कि ट्रांसफार्मर ने जो 415 था उसको स्टेप डाउन करके 190 में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, 190 वोल्ट एसी, ठीक। और एक न्यूट्रल से लेंगे तो 110 वोल्ट। जब वहाँ जब सप्लाई निकलेगी तो वागोन नंबर, वहीं जब फिर देखेंगे जब वापसी में सप्लाई निकलेगी चार तारों से वापसी आते हुए वागोन नंबर 325, 326, 327, 328, 325, 326, 327 और 328 से सप्लाई बाहर निकलेगी। 325 में क्या है, न्यूट्रल है, और 26, 27, 28 में क्या है, फेस टू फेस है, ठीक है। यहाँ से जब सप्लाई बाहर निकलेगी, जब बाहर निकलेगी तो देखेंगे जिस साइड में हमारा एसी डीसी का एमसीबी लगा हुआ उधर एक चार पोल का एमसीबी भी है। अब देखेंगे जैसे कि यहाँ पे एक चार पोल का एमसीबी लगा होता है, उसको देखिए ड्राइंग के माध्यम से देखेंगे तो दिखा रहा है कि एफ एक सौ सात है, लेकिन ऐसे फोटो में किसी किसी कोचों में देखेंगे आप तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ये एफ नाइन्टी सेवन, ठीक है, एफ नाइन्टी सेवन आप देखिए ये है एफ नाइन्टी सेवन, ये देखेंगे आप तो ये देखिए ये रहता है ऐसे, तो ये चार पोलों में है, ठीक है, एक दो तीन चार, चार पोलों में है। अब इसमें सप्लाई आ, तो आप देखेंगे तो ये 97 वाली जो एमसीबी है चार पोल वाली, उसमें सप्लाई आ जाती है। तो उसमें क्या दो फे, तीन फेसों में फेस है और एक में न्यूट्रल है, ठीक है, तो वहाँ सप्लाई निकल जाती है। वहीं पे देखेंगे तो नीचे दो तारों में डबल तार है, रेड में देखेंगे तो डबल तार किया हुआ है और न्यूट्रल में डबल तार किया हुआ है। तो रेड और न्यूट्रल में डबल तार इसलिए किया हुआ है कि 110 वोल्ट की सप्लाई आप देखेंगे रोजरी सॉकेट हमारा जो लेटरिन में होता है ना, जो सेविंग करने के लिए होता है सर, या मतलब छोटा मोटा काम करने के लिए, तो देखेंगे तो मोबाइल एक होता है, एक सॉकेट होता है लेटरिन में, दोनों लेटरिन में एक छोटा वाश बेसिन के पास देखेंगे तो एक सॉकेट रहता है, ठीक है। उस सॉकेट को क्या किया, यहीं से ये जो चार पोल की एमसीबी है यहीं से एक रेड दे दिया, एक न्यूट्रल दे दिया, यहाँ से सप्लाई इसको दे दिया, ठीक है, 110 वोल्ट। वो जो उसकी सप्लाई जाएगी तो किसके माध्यम से जाएगी, तो देखेंगे उसके लिए एक एमसीबी है एफ इकतालीस, ये दोनों तार एफ इकतालीस में जाके जुड़ जाते हैं और एफ इकतालीस क्या करता है, वागो नंबर देखिए यहाँ पे दो सौ सत्ताईस और दो सौ अट्ठाईस से रोजरी सॉकेट को सप्लाई दे देता है, ठीक है। ये होता क्या है, जैसे बेसिकली ये लगा होता है बाथरूम में किसी को सेविंग करने के लिए या कुछ ऐसा छोटा मोटा पार्ट चलाना हो तो उसके लिए लाइटिंग में देखेंगे तो हर एक वॉश बेसिन के ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। तो एफ इकतालीस से उसकी सप्लाई रहती है, देखेंगे यहाँ पे तो लिखा भी है कहाँ ये एफ इकतालीस ये छः एम्पियर की होती है, ठीक है। ये कि ए सी है, ठीक है, डबल पोल डी पी है, डबल पोल है, ए सी है। यहाँ से दो सौ सत्ताईस दो सौ अट्ठाईस नंबर वागों के द्वारा लाइटिंग में सप्लाई ये चली जाती है, ठीक। अब यहाँ से बात आती है कि फिर ये चार तार कहाँ गए, तो जैसे ही जो फोर्थ पोल की एमसीबी है वहाँ से जो चार तार है तो एक तार तार क्या है, न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल को क्या है, न्यूट्रल को एमसीबी की जरूरत नहीं है, न्यूट्रल को डायरेक्ट ही कोच के अंदर उसने जो उसका जंक्शन बॉक्स है कोच के अंदर एसी का वायरिंग का उसमें दे दिया, ठीक है। उसके माध्यम से ये न्यूट्रल डायरेक्ट चला गया। अब जो फेस हैं तो फेस कहाँ गए, तो देखेंगे आप एफ नाइन्टी सेवन जो एमसीबी है इसके बगल में एक सिंगल सिंगल पोल का तीन एमसीबी होता है, ठीक है। आपको वो भी दिखा देते हैं पहले। तो ये फोर पोल से जो सप्लाई निकली, न्यूट्रल तो डायरेक्ट चला गया। कोच के अंदर जो रेड येलो ब्लू है ये देखेंगे तो रेड येलो ब्लू ये देखिए एमसीबी है F hundred, F ninety nine, F ninety eight, इसके माध्यम से कोच के अंदर सप्लाई जाती है, ठीक है। तो ये किसके किसके हैं आपको हम ड्राइंग के माध्यम से फिर दिखाते हैं, ठीक है। तो देखिए जो रेड येलो ब्लू गया, तो जो F hundred M C B है सोलह एम्पियर का है, ये किसके लिए है, तो देखिए ये आप यहाँ पे देखेंगे तो जो एफ हंड्रेड वाला है ये है एफ हंड्रेड जो है ये मोबाइल चार्जिंग पॉइंट का, ठीक। इसके बगल में एफ, सॉरी थोड़ा आपको कंफ्यूजन हो गया इसमें, क्या थोड़ा ड्राइंग में कुछ अलग है और उसके अनुसार भी थोड़ा अलग है, तो आपको फिर से दिखाता हूँ। देखिए जो एफ ये हंड्रेड एम सी बी है यह है LAPTOP चार्जिंग पॉइंट का, जो कोच के अंदर LAPTOP चार्जिंग पॉइंट दिया जाता है उसके लिए ये एफ हंड्रेड काम करता है, ठीक। अब उसके बगल में देखेंगे तो एफ एक सौ एक है, ठीक है, वन हंड्रेड वन, तो ये क्या है, तो ये सॉकेट के लिए काम करता है, ठीक है। ये चार्जिंग सॉकेट जो है उसके लिए काम करता है, ठीक। अब उसके बगल में देखेंगे तो मोबाइल ये एफ एक सौ दो है, तो एफ एक सौ दो क्या है, ये मोबाइल चार्जिंग पॉइंट का है एफ एक सौ दो, ये सिंगल सिंगल पोल की रहती है सब एम सी, ठीक है। न्यूट्रल क्या होता है, डायरेक्ट कोच के अंदर पहुंचा रहता है और जैसे हम फेस उठाते हैं तो एक सौ दस वोल्ट की सप्लाई कोच के अंदर मिल जाती है। तो इस तरह से हमारा मोबाइल चार्जिंग पॉइंट काम कर दे, कर देता है। अब एक मज़ेदार ट्रिक इसमें जानने वाली है, इसको आप ट्राई नहीं करिए कभी, लेकिन ट्राई करने से अगर आपके पास कोई उस्ताद हैं या कोई जानकार आदमी तो उनके माध्यम से कर सकते हैं। इन रूट अगर मान लीजिए हमारा कभी ये ट्रांसफार्मर जल गया या ख़राब हो गया, किसी कारण से ट्रांसफार्मर हमारा ख़राब हो गया, तो आप तो ये डिक्लेयर कर देंगे कि हमारा मोबाइल चार्जिंग पॉइंट नहीं चलेगा।
ठीक है। तो अब वैसे तो काम चलेगा नहीं, एक चाहेंगे तो आप इमरजेंसी में मोबाइल चार्जिंग पॉइंट को काम करा सकते हैं। तो वो कैसे हम करा सकते हैं, तो वो हम देख सकते हैं। कोच के अंदर हम चाहेंगे तो 110 वोल्ट की डीसी भी मोबाइल चार्जिंग पॉइंट में सब प्रोवाइड करा सकते हैं, और चाहेंगे तो हम एसी भी 110 वोल्ट एसी भी करा सकते हैं। तो वो कैसे करा सकते हैं, वो जो अगर आपका सीनियर रहेगा जैसा वो करे वैसा करा सकते हैं। तो कराने का देखिए एक, एक माध्यम क्या है कि जो सिंगल पोल एमसीबी के न्यूट्रल तो डायरेक्ट जा रहा है और ये सिंगल पोल एमसीबी के माध्यम से फेज जा रहा है। तो अब हमें क्या करेंगे, ये जो फोर पर फोर पोल की जो एमसीबी है यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हमें एसी देना है तो कहीं से भी 230 वोल्ट का उठा लेंगे सप्लाई। अगर 230 वोल्ट की सप्लाई ले लेंगे तो न्यूट्रल पे एक 230 वोल्ट के एक बार फिर से देखिए आप, अगर आप कोच के अंदर इमरजेंसी में आपको चार्ज ट्रांसफार्मर जल गया है तो करना क्या है, तो आप तो वैसे चाहेंगे तो 110 वोल्ट डीसी भी देके काम चला सकते हैं। पुराने कोचों में 110 वोल्ट डीसी से मोबाइल चार्जिंग पॉइंट काम करता ही था। तो अगर डीसी देना है तो क्या करेंगे, 110 वोल्ट डीसी कहीं से लेंगे और यहाँ पे 110 वोल्ट डीसी क्या करेंगे, ये देखिए एक न्यूट्रल पे एक निगेटिव दे देंगे और पॉजिटिव क्या करेंगे, पॉजिटिव का तीनों में लूप कर देंगे, एक जगह देंगे और तीनों में लूप कर देंगे। जो फोर पोल की एमसीबी है ना, वहीं पे फोर पोल की एमसीबी, जैसे ये हमारा जो फोर पोल की एमसीबी है ये यहीं पे, तो एक न्यूट्रल यहाँ दे देंगे, ठीक, और फेस पॉजिटिव का क्या करेंगे, तीनों में लूप कर देंगे। तो उस माध्यम से भी हमारा कोच के अंदर एक सौ एक सौ दस वोल्ट डीसी पहुंच जाएगा। अगर डीसी हम नहीं देना चाहते हैं, अगर चाहे कि नहीं हम 110 वोल्ट एसी दें तो एसी का
अगर देखिए कि यहीं पे हमको अगर एसी देना है 230 वोल्ट, तो हम कहीं से भी 230 वोल्ट की सप्लाई उठाएंगे और यहाँ न्यूट्रल है, एक फेज वहाँ देंगे, जो फोर पोल की एमसीबी है, ये देखिए जहाँ न्यूट्रल लगा ना, एक फेज यहाँ दे देंगे और जो रेड येलो ब्लू ये तीन फेज है यहाँ एक जगह कहीं दे के तीनों में लूपिंग कर देंगे। तो इस तरह से 230 भी हम दे सकते हैं। अगर 230 को हम चाहें तो 110 भी बना सकते हैं। जो एक फेज उठाएंगे कहीं से 230 में से, और एक न्यूट्रल ले लेंगे जो ब्लैक वाली वायर है, और न्यूट्रल को न्यूट्रल दे देंगे और फेज को देंगे तो फेज तो न्यूट्रल अगर देंगे तो वो आपका 110 के आसपास का वोल्टेज आएगा। तो इस तरह से हम कोच के अंदर फिर ये भी दे सकते हैं एसी से भी, तो इमरजेंसी में करके हम काम चला सकते हैं। तो एक बार फिर से देख लीजिए ड्राइंग कैसा ड्राइंग है। ये हमारा जो हीटर के पास एमसीबी से इस थ्री पोल की एमसीबी को सप्लाई मिल गई। यहाँ पे एमसीबी सप्लाई आया पहले, और यहाँ से वागों के द्वारा सप्लाई, आप देखिए थोड़ा नज़दीक कर रहे हैं, वागों के द्वारा फिर सप्लाई ट्रांसफार्मर में गया पाँच के वी का, और वहाँ से चार सौ पंद्रह एक सौ नब्बे ऑब्लिक एक सौ दस में कन्वर्ट हो गया। कन्वर्ट होके ऊपर आया ये वागो नंबर के द्वारा, और यहाँ से फिर वो फोर पोल की एमसीबी में आया। फोर पोल की एमसीबी के बाद वहाँ से ये देखिए फोर पोल जो एमसीबी है ना, इसमें आया इस वागो नंबर पे, और यहाँ से फिर ये डिवाइड हुआ अलग अलग रोजी सॉकेट के लिए इधर चला गया, और यहाँ से ये सिंगल सिंगल पोल एमसीबी के द्वारा इधर ये रोजी सॉकेट वाला है जो लाइटिंग में लगता है ना, उसका सप्लाई यहाँ से जाता है।
और इस साइड में जो सप्लाई है, इधर LAPTOP है, चार्जिंग पॉइंट है और सॉकेट है, इस तरह में ये सप्लाई इसकी आ जाती है। तो इस तरह से हमारे मोबाइल चार्जिंग पॉइंट काम करता है। इस तरह से इसकी वायरिंग पूरी कंप्लीट हो जाती है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।